Hey guys, welcome back to my channel. Friends, आज मैं आपके लिए लेके आई हूँ बहुत ही useful ट्रिक। तो यहाँ पे मैंने लिया है coconut. तो तीन coconut मैंने इस तरह से तोड़ लिया है। इसे हम सेल से कैसे अलग करेंगे उसका तरीका मैं आप लोगों के साथ शेयर करने वाली हूँ। तो तीन तरीके हैं इसे सेल से आसानी से निकालने के। तो फर्स्ट जो तरीका है वो हम शेयर करेंगे अभी। फ्रेंड्स, यहाँ पे मैंने एक पतीला लिया है, उसमें मैंने पानी डाल दिया है हाफ जितना, हाफ पतीला भरा है, हाफ खाली है। तो उसमें हम coconut तो को इस तरह से रखेंगे जिससे कि इसकी सेल जो है वो नीचे लगे और coconut ऊपर रहे। इस तरीके से हम इसे बॉईल करेंगे। लगभग पाँच मिनट तक हम इसे बॉईल करेंगे। फ्रेंड्स, इस सिस्टम से ना आपका जो coconut है वो आसानी से सेल से अलग हो जाता है। तो ये ट्राई आप ज़रूर से अपना सकते हो। अगर आपके पास बहुत सारे coconut है तो ये आप ट्राई कर सकते हो। अगर आपके पास एक ही coconut है तो इस तरीका आ, ये तरीका थोड़ा ज़्यादा हैवी हो जाएगा। तो अगर आपके पास एक coconut है तो उसे आप डायरेक्टली गैस पे रख दीजिए और गैस को चला लीजिए लगभग दो मिनट तक, तो आपका जो coconut है वो सॉयल से आसानी से अलग हो जाएगा। तो हमने यहाँ पे सभी साइड से इसे अच्छे से पलट पलट के से ये कर लिया है, बॉईल कर लिया है। अब इसे ठंडा होने देंगे हम और ठंडा होने के बाद तुरंत ही इसे हम आ, सेल से निकाल लेंगे। बहुत ही आसान तरीका है और बहुत ही झटपट निकल जाता है हमारा coconut. तो अगर आपके घर में लेडीज़ जेंट्स नहीं है, आप लेडीज़ अकेले रहते हो तो ये ट्रिक ना आपके लिए बहुत ही इम्पोर्टेंट रहेगी, क्योंकि इसे ना सेल को coconut से coconut को सेल से निकालना मुझे बहुत मुश्किल लगता है। इसी वजह से मैं ये वीडियो आप लोगों के साथ शेयर कर रही हूँ। अगर आप ये तरीका अपनाना नहीं चाहते हो और पानी में इसे नहीं रखना चाहते हो तो आप इसे जो स्टीमर आते हैं ना, इडली कुकर आता है, उसमें भी स्टीम कर सकते हो, उससे भी आसानी से निकल जाता है। तो ये तीन तरीके हैं जो आप यूज़ कर सकते हो coconut के साथ। तो आप ये जो चाकू चाकू की हेल्प से इस तरह से किनारे को अलग कर लेना है हमें coconut को, और इस तरह से आराम से पूरी की पूरी बातें निकल जाती है आराम से। और फ्रेंड्स, इसका टेस्ट भी कोई अजीब नहीं लगता है, जैसा एज ए टेस्ट जो नारियल का टेस्ट होता है, coconut का जो टेस्ट होता है, ऐसा ही टेस्ट उसका रहेगा, कोई डिफरेंट नहीं आ गया आएगा कोई भी ट्रिक आप अगर अपना लो। तो आप डेफिनेटली ये ट्रिक ट्राई कर सकते हो फ्रेंड्स, क्योंकि coconut को कोई फ़र्क नहीं पड़ता है, अगर आप बॉयल करते हो तभी भी इसका टेस्ट वैसा के वैसा ही रहेगा। तो अगर कोई क्वेरी हो इस वीडियो के रिलेटेड तो आप मुझे कमेंट करिएगा, तो मैं आपका कमेंट का रिप्लाई करने की कोशिश करूँगी जल्दी से। तो इस तरीके से मैंने सारे coconut के सेल को अलग कर लिया है coconut से आसानी से, बहुत ही झटपट। इस तरह से अगर आप करोगे तो आप बहुत ही आसानी से coconut को अलग कर पाओगे। इस तरह से पूरे की पूरी बातें निकल जाएगी।
कितना अमेजिंग ट्रिक है, आप भी ट्राई करिएगा, क्योंकि मुझे ना परेशानी बहुत होती थी कोकोनट को सेल से अलग करने की, तो ये ट्रिक मुझे बहुत ही बेस्ट लगी। तो मैं तो यही ट्रिक अपनाती हूँ, इसी वजह से मैं आज शेयर कर रही हूँ कि आप लोग भी ये ट्रिक अपना पाओ। फ्रेंड्स, ऐसे ही अमेजिंग वीडियो के साथ मैं आती रहती हूँ। आप लोग कमेंट बहुत कम करते हैं आजकल, तो कमेंट ज़रूर से करिएगा। और आप देख सकते हो मेरे कोकोनट सारे निकल गए हैं, तो इसे मैंने कट कर लिया है। इसे एक बार पानी से धो लेंगे हम और फिर इसका यूज़ करेंगे कुछ भी रेसिपी बनाने में। तो मैंने यहाँ पे प्रसाद के लिए मैंने इतने सारे कोकोनट्स को इकट्ठा किया है। जो कोकोनट की केस आती है ना, वो बनाने वाली हूँ मैं आज, तो इसी वजह से। तो फ्रेंड्स, आज का वीडियो आपको हेल्पफुल ज़रूर से लगा होगा। वीडियो हेल्पफुल लगा हो तो लाइक एंड शेयर ज़रूर से करिएगा फ्रेंड्स। देख सकते हो हमारा कोकोनट कितना अच्छे से निकल गया है, सारे कोकोनट हमारे निकल गए हैं। तो ये सारे तरीके आप ट्राई कर सकते हो। आई थिंक आपको आज का वीडियो हेल्पफुल लगा होगा। हेल्पफुल लगा हो तो वीडियो को लाइक ज़रूर से करिएगा। Thank you.